नमस्कार, आप देख रहे हैं S news India. Social media का दुरुपयोग, संसदीय समिति ने Facebook twitter को किया तलब। सोशल मीडिया के दुरुपयोग मामले में सूचना पर संसदीय स्थायी समिति ने Facebook और twitter के अधिकारियों को तलब किया है। 21 जनवरी को समिति सोशल मीडिया के जरिए नागरिकों के हितों और महिलाओं की सुरक्षा के मुद्दों पर Facebook और twitter के अधिकारियों संग चर्चा करेगी। ऐसे में दोनों डिजिटल कंपनियों के अधिकारियों को संसदीय स्थायी समिति का सामना करना पड़ेगा। बता दें कि ये कार्यवाही ऐसे समय पर हो रही है जब data privacy को लेकर काफी हंगामा चल रहा है। सूचना प्रौद्योगिकी पर संसदीय स्थायी समिति का एक्शन। दरअसल संसदीय समिति ने सोशल मीडिया के गलत इस्तेमाल को रोकने के उद्देश्य से चर्चा के लिए Facebook और twitter के शीर्ष अधिकारियों तलब किया है। 21 जनवरी को शाम 4 बजे होने वाली इस अहम चर्चा में सरकार ने इन दोनों कंपनियों के अधिकारियों को समिति के सामने पेश होने को कहा है। Facebook और twitter के अधिकारी 21 जनवरी को होंगे संसदीय समिति के सामने पेश। बताया जा रहा है कि ये एक्शन नागरिक अधिकारियों की सुरक्षा और सोशल ऑनलाइन समाचार मीडिया प्लेटफॉर्म के गलत इस्तेमाल को रोकने के मुद्दे पर होगी। एजेंडे में डिजिटल स्पेस में महिला सुरक्षा भी शामिल है, जिसमें संसदीय सांसदों के साथ आधिकारिक एजेंडा साझा किया गया। के अनुसार इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के प्रतिनिधियों का साक्ष्य और नागरिकों के अधिकारों की सुरक्षा और social online news media platform का दुरुपयोग रोकने के विषय पर Facebook और twitter के प्रतिनिधियों के विचारों को सुनने के लिए बैठक आयोजित की गई है, जिसमें डिजिटल स्पेस में महिलाओं की सुरक्षा पर विशेष जोर दिया गया है। सोशल मीडिया के दुरुपयोग मामले में होगी चर्चा। बता दें कि पिछले साल अक्टूबर में Facebook और twitter के अधिकारियों को डेटा सुरक्षा और प्राइवेसी के मुद्दे पर संयुक्त संसदीय समिति के सामने पेश होने को कहा जा चुका है। वहीं हाल में डेटा सुरक्षा काफी चर्चा में है और प्राइवेसी को लेकर विवाद चल रहा है।